हेलो दोस्तों, आप सबों का स्वागत है JK STUDY चैनल में। तो आप सभी को कैसे हैं? आशा करते हैं आप लोग अपने अपने घरों में सुरक्षित होंगे और अपना ध्यान दे रहे होंगे। तो आज का जो वीडियो है वो है आपका, जैसा आप सभी को पता है कि JSSC का जितना भी एग्ज़ाम है उसका एग्ज़ाम डेट का शेड्यूल जारी कर दिया गया है और जल्द ही इसका एग्ज़ाम शुरू हो जाएगा और 18 तारीख से, मतलब 18 अगस्त से आपका पीजीटी का एग्ज़ाम शुरू होने जा रहा है। ठीक है, तो जितना भी JSSC का एग्ज़ाम होगा उस पर आपका पेपर जो लैंग्वेज होगा paper 2, ठीक है, paper 2 जो होगा आपका लैंग्वेज से संबंधित होगा और उस पर ही आपका लैंग्वेज में एक है नागपुरी, ठीक है, नागपुरी, तो उसी से संबंधित है आज का ये वीडियो। तो आज हम लोग देखेंगे थोड़ा चर्चित व्यक्तियों के बारे जो नागपुरी भाषा के क्षेत्र में अपना बहुमूल्य योगदान दिया है, नागपुरी भाषा का, Nagpuri Sahitya के विकास के लिए अपना बढ़ चढ़ कर योगदान दिया है, उसके बारे में आज से हम लोग देखने का प्रयास करेंगे। तो आज हम लोग जो पहला चर्चित व्यक्ति के बारे में हम लोग देखने जा रहे हैं, जिसका नाम, नाम है आपका नईमुद्दीन, ठीक है, नईमुद्दीन आपका क्या नाम है, मिर्दाहा, ठीक है, नईमुद्दीन मिर्दाहा इसका नाम है, जो आप लोग यहाँ पे पिक्चर में देख रहे हैं। तो यही है आपका नईमुद्दीन मिर्दाहा, जो आपका Nagpuri Sahitya के लिए, ठीक है, Nagpuri Sahitya में उन्होंने अपना बढ़ चढ़ के योगदान दिया। वे एक कवि थे, ठीक है, कवि थे, रचनाकार थे और रचना करते थे, कवि का रचना करते थे, कविता का रचना करते थे और कहानी संग्रह उनका था, ठीक है, तो वे कहानी भी लिखते थे, कविता भी लिखते थे। तो इस तरह से हम लोग देखते हैं कि नईमुद्दीन मिर्दाहा जो है उनका बढ़ चढ़कर योगदान था नागपुरी के क्षेत्र में, Nagpuri Sahitya के विकास में। तो उसी से संबंधित है आज का ये वीडियो। और ये जो नईमुद्दीन मिर्दाहा है जो अब हम लोगों के बीच में नहीं है, 2021 ईस्वी में उन्होंने अपने इस धरती को छोड़ के वे चले गए हैं, ठीक है। और वे, और उनका जो संग्रह है, नागपुरी संग्रह है, वो अब हम सबों के बीच में है। अब हम लोग उसी संग्रह को याद करके इनको हम लोग याद कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए बिना किसी देरी के आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे नईमुद्दीन मिर्दाहा के बारे में। उनका छोटा सा परिचय हम लोग देखेंगे, जिसमें यही है कि जो नईमुद्दीन मिर्दाहा जी जो हैं, जिनका जन्म आपका 14 जून 1936 ईस्वी को हुआ था और स्थान जो था नईम नगर, ठीक है, नईम नगर कादो जोरो, ठीक है। आपको एग्जाम अगर पूछा जाता तो ये उतना नहीं पूछेगा, लेकिन आपको ये ऑप्शन में जरूर रहेगा कादो जोरो, ठीक है, जिसका ये गांव था। <clears throat> और उनका जो पोस्ट ऑफिस था हाटू घाघरा था, और जो प्रखंड है वो बेड़ो है और जिला रांची, ठीक है, रांची जिले में इनका जन्म हुआ था कादोजोरो नाम का एक गांव में। और इनके पिताजी का नाम था शेख अमरुद्दीन मिर्दाहा, ठीक है, उनके पिता का नाम था शेख अमरुद्दीन मिर्दाहा और उनकी माता का नाम महन बीबी था। और उनको उपनाम के तौर पे जब वे ख्याति प्राप्त कर चुके थे नागपुरी साहित्य में, तो उनको रसखान के रूप में भी उनको जाना जाने लगा, उसका उपनाम रख दिया गया उनके कार्यक्षेत्र को देखकर, ठीक है। उनके साहित्य में क्या रचना करते थे, वे कविता का रचना करते थे और कहानी का भी रचना किया करते थे जो नागपुरी भाषा में रहता था। और उन्होंने अपनी जो शिक्षा प्राप्त की है वो आदिम जनजाति, माफ कीजिएगा, आदिम जाति सेवा मंडल हाई स्कूल बेड़ो से उन्होंने अपनी शिक्षा हासिल की है। और वे विवाह भी किए थे और उनके छुआ मन जितने पुत्र थे टोटल ग्यारह संतान थे, जिसमें आठ पुत्र थे और तीन पुत्रियां थी, ठीक है। और उनकी मृत्यु की बात करते हैं तो वो तेईस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस ईस्वी को अपने गांव का कादोजोरा में ही, अपने घर पर ही उनको हार्ट अटैक आया और वे इस दुनिया को छोड़कर चले गए। मतलब आपका तेईस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस ईस्वी को, ठीक है, वे छोड़ के चले गए इस दुनिया को। और वे कुल जो उनकी अगर उम्र के बारे में अगर आपको पूछा जाता है तो वे उम्र में थे पचासी वर्ष के थे, उनकी उम्र था, ठीक है। चलिए अब हम लोग आगे देखते हैं। अब हम लोग जानेंगे उनके सेवा के बारे में, कार्य क्षेत्र, वे कार्य किस तरह के किए, किस तरह का सेवा दिए, उनके बारे में। और आप ये भी जान सकते हैं कि उन्होंने जो शिक्षा हासिल की थी आदिम जाति हाई स्कूल जो था बेड़ों में, वहीं से उन्होंने शिक्षा हासिल की और मात्र वे मैट्रिक तक की ही पढ़ाई किए थे, ठीक है, मैट्रिक तक की ही पढ़ाई किए थे, वे आगे पढ़ाई नहीं किए। और उसी के बाद वे जब मैट्रिक लिखते हैं उनके बाद ही वे उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में, ठीक है, रांची अनुमंडल पदाधिकारी कार्यालय में वे मोहर्रिर पद के लिए कार्य किए थे, वे सेवा दिए थे, मोहर्रिर, ठीक है। ये रांची अनुमंडल पदाधिकारी कार्यालय में जो उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी की बात है। फिर बात आती है उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी की, जिसमें खूंटी अंचल, उस वक्त में खूंटी जो था आपका रांची जिला के अंतर्गत आता था, तो खूंटी अंचल में राजस्व विभाग में उन्होंने अपना सेवा दिया उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में। फिर उन्नीस सौ साठ ईस्वी में कर्मचारी पद पर कोलेबिरा अंचल में उन्होंने सेवा दिया था। कोलेबिरा आपका कहाँ हो गया? सिमडेगा जिला। फिर उन्नीस सौ इकसठ की बात करते हैं, फिर उन्नीस सौ इकसठ से लेके उन्नीस सौ पचहत्तर तक नागपुरी साहित्य, नागपुरी नृत्य कला बेड़ो, ठीक है, नागपुरी नृत्य कला मंदिर बेड़ो में अध्यक्ष के रूप में भी उन्होंने सेवा अपना दिया था। फिर 1973 की बात करते हैं तो 1973 से 75 तक राजस्व कर्मचारी महासंघ के अध्यक्ष के रूप में भी उन्होंने अपनी सेवा प्रदान की थी। और अगर आप सबों को क्वेश्चन में ये भी पूछा जा सकता है कि ये जो मिर्दाहा जी हैं, नईमुद्दीन मिर्दाहा है, वे झारखंड के किन किन जिलों में अपना सेवा प्रदान किया था, तो वो होगा आपका रांची, वर्तमान की बात की जाए तो खूंटी, उस वक्त तो ये रांची के अंदर था, और फिर एक था सिमडेगा। सिमडेगा में कौन सा अंचल? आपका कोलेबिरा अंचल, ठीक है, खूंटी अंचल याद रखना है। और रांची अनुमंडल पदाधिकारी कार्यालय में भी उन्होंने अपनी सेवा प्रदान की थी। चलिए आगे हम लोग देखेंगे, अब उनकी रचना के बारे में देखते हैं, ठीक है। रचना के बारे में नईमुद्दीन मिर्दाहा जी जो हैं वे कृष्ण भक्ति पर, राम भक्ति पर, सरस्वती भक्ति पर, सामाजिक आर्थिक विषय पर उन्होंने अपनी रचना को लिखा था। वे गीत भी लिखा करते थे, ठीक है, कविता भी लिखते थे, गीत भी लिखते थे, कहानी भी लिखते थे। और गीत का जो उनका विषय होता था कृष्ण भक्ति पे होता था, राम भक्ति पे होता था, सरस्वती भक्ति पर, और सामाजिक आर्थिक मुद्दे जो होते थे, विषय होते थे, उन पे वे गीत लिखते थे। और वे कुल लगभग की बात की जाए तो 300 गीतों की रचना भी उन्होंने की है, ठीक है, मिर्दाहा जी ने। फिर 1982 ईस्वी में नागपुरी कहानी मेंजूर पैंक करके उन्होंने एक कहानी लिखा, नागपुरी कहानी, जो आपका 1982 ईस्वी में उनको प्रकाशित किया गया, ठीक है। मेंजूर पंख, ये चीज़ को आपको याद रखना है, मेंजूर पंख। फिर नागपुरी भाषा में उनकी 11 कहानी का प्रकाशन किया गया। 11 कहानी उन्होंने लिखा नागपुरी भाषा में, जिसपे एक था मेंजूर पंख, ठीक है। फिर और जो नईमुद्दीन मिर्दाहा जी हैं, उनके जो पहले किताब के बारे में अगर आपको पूछा जाता है तो वो होगा आपका धधाइक उठो अखरा, ठीक है। धधाइक उठो अखरा जो आप यहाँ पे देख रहे हैं, धधाइक उठो अखरा नाम का उन्होंने अपनी पुस्तक लिखा और वह उनकी पहली पुस्तक थी, ठीक है, ये याद रखना है। क्या होगा? धधाइक उठो अखरा। आप सबों को पता है अखरा क्या होता है, ठीक है। ये जनजातीय का पवित्र स्थल है अखड़ा, जहाँ पे लोग मिलते हैं, नृत्य करते हैं, सांस्कृतिक नृत्य करते हैं, ये चीज़ वहाँ पे होता है।
तो इस तरह से हमने देखा नईमुद्दीन मिर्धा के बारे में। आप सबों को पूछा जा सकता है कि उन्होंने कितने गीतों की रचना की थी, तो 300 गीतों की रचना की थी। अगर गीतों के मुद्दों के बारे में पूछा जाता है, विषय के बारे में पूछा जाता है, तो कृष्ण भक्ति, राम भक्ति, सरस्वती भक्ति या सामाजिक आर्थिक विषय मतलब मुद्दों पे उन्होंने 30 गीतों की रचना की थी। फिर मंजूर पंख कब प्रकाशित हुआ? 1982 ईस्वी में। और उन्होंने कुल कितने कहानी का प्रकाशन किया? 11 कहानियों का। और उनकी पहली कहानी संग्रह का नाम क्या है? धधई कुठो अखरा। ठीक है, चलिए अब हम लोग थोड़ी जानकारी पढ़ेंगे उपलब्धियों के बारे में। ठीक है, वे एक बहुत ही चर्चित व्यक्ति थे नागपुरी साहित्य के क्षेत्र में। तो ऑब्वियसली बात आती है तो ऑब्वियसली उनको पुरस्कार, सम्मानित या बहुत सारी उपलब्धियों से उनको नवाजा गया होगा। तो उन्हीं में से कुछ बातें हैं जो परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण रखता है। वे सारी बातों को मैंने आप सबों के सामने लाया है। तो सबसे पहला हम लोग देखते हैं 15 अगस्त मतलब स्वतंत्रता दिवस के दिन 1996 ईस्वी को बिहार के तत्कालीन मुख्यमंत्री, ठीक है, 1996 में बिहार के मुख्यमंत्री श्री लालू प्रसाद यादव थे और उनकी रचना के लिए उनको लोक भाषा साहित्य पुरस्कार से सम्मानित भी किया गया था। लोक भाषा साहित्य पुरस्कार से कब सम्मानित किया गया? तो वो किया गया आपका 15 अगस्त उन्नीस सौ छप्पन छियानबे ईस्वी को। किसके द्वारा? तत्कालीन मुख्यमंत्री श्री लालू प्रसाद यादव के द्वारा। फिर आगे हम लोग देखते हैं 8 फरवरी की बात है 2013 का। तो उस वक्त झारखंड का निर्माण हो चुका था और इस वक्त में हम लोग बिहार का ही अंग थे। अब यहाँ पे बात करते हैं 8 फरवरी 2013 तेरह का। तो उसमें जो तत्कालीन मंत्री थे, ठीक है, तत्कालीन मंत्री थे सुदेश महतो, जो आजसू पार्टी से बिलोंग करते हैं, ठीक है, आजसू पार्टी से बिलोंग करते हैं। तो उन्होंने नागपुरी भाषा परिषद की तरफ से, किसकी तरफ से? नागपुरी भाषा परिषद की तरफ से प्रफुल्ल सम्मान पुरस्कार से उनको सम्मानित किया गया था। अब बात करते हैं 2002 ईस्वी का। तो उसमें तत्कालीन कल्याण मंत्री थे अर्जुन मुंडा जी, जो लोक सेवा समिति रांची की तरफ से, लोक सेवा समिति रांची की तरफ से आप नईमुद्दीन मिर्दाहा को झारखंड रत्न के पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। झारखंड रत्न पुरस्कार से उनको सम्मानित किया गया था कब? 2002 ईस्वी में। ये चीज़ पूछा जा सकता है। फिर 2014 ईस्वी में रांची दूरदर्शन, ठीक है, दूरदर्शन रांची जो केंद्र है उनका स्थापना दिवस मनाया गया और वहाँ पे उनको सम्मान के साथ साथ उन्हें एक प्रशस्ति पत्र भी दिया गया था। एक प्रमाण पत्र भी कह सकते हैं इसको, एक प्रशस्ति के रूप में भी उसको सम्मान के तौर पे दिया गया था रांची दूरदर्शन जो है उनकी स्थापना दिवस पर।
फिर बात आती है विक्रमशिला हिंदी विद्यापीठ के तरफ से भागलपुर में जो है उनकी तरफ से उनको एक कवि रत्न के रूप में भी उनको सम्मानित किया गया था। उन्हें कवि रत्न भी कहा जाता है। झारखंड के कवि रत्न किसको कहा जाता है? तो वो कहा जाता है आपके नईमुद्दीन मिर्दाहा जी को। ठीक है, अब तो इसी तरह से एक मिनट, तो इस तरह से आज हमने जाना है नईमुद्दीन मिर्दाहा के बारे में। ठीक है, नईमुद्दीन मिर्दाहा के बारे में हमने जाना और ये झारखंड के Nagpuri Sahitya को लेके वे काफ़ी चर्चित व्यक्ति थे। उन्होंने बहुत बड़ा योगदान दिया है Nagpuri Sahitya के विकास के लिए। तो ये जानना हम सबों के लिए अति आवश्यक था। और ये आने वाले JSSC का जो नागपुरी का लैंग्वेज है jssssccgl में भी, और ये उनका सिलेबस में है। ठीक है, चर्चित व्यक्तियों के बारे में। तो इस तरह से हम लोगों को ये चीज़ जानना अति आवश्यक था। तो चलिए इसी के साथ आज की इस वीडियो को मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। तो वीडियो आप सब <clears throat> वीडियो आप सबों को कैसा लगा? वीडियो अगर आप सबों को पसंद आया तो वीडियो को आप लोग लाइक करना ना भूलें। वीडियो को आप लोग लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए और जो नए हैं चैनल में वे लोग चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और जो बेल आइकन है, जो इस तरह का बेल आइकन बना होगा, उसको आप लोग प्रेस करना ना भूलें, ताकि वीडियो का हर एक नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो इसी से इसी के साथ आज के वीडियो को मैं यहीं पे समाप्त करता हूं। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक आप लोग अपना ध्यान दीजिए, सुरक्षित रहिए और सदा खुश रहिए। इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।